जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है निर्गमन की पुस्तक, उसका चौबीसवां अध्याय और उसका पंद्रहवां पद। वचन कहता है, तब मूसा पर्वत पर चढ़ गया और बादल ने पर्वत को छा लिया। धन्यवाद परमेश्वर इस वचन के लिए। दोस्तों, अभी हाल ही में कुछ दिन पहले मैं इज़राइल गया था और मैंने इस पर्वत को देखा। मैंने क्या देखा? मैंने देखा कि वो पर्वत इतना ऊंचा है कि उस पर और इतने टेढ़े मेढ़े रास्ते हैं। उस पर्वत पर एक जंगल बना हुआ है। अगर कोई उस पर्वत की चोटी पर पहुंचना चाहे तो उस जंगल से होकर उसको गुजरना पड़ता है। वो पथरीला रास्ता, वो पत्थर, वो चट्टाने उसके बीच में है, वो गड्ढे उसके बीच में है। और कभी-कभी तो शेर या जानवरों का भी खतरा है वहां पर। इसलिए बहुत ही एहतियात के साथ हमें वहां पर जाना पड़ता है। और हमें गाइड ने जाने से रोका कि आप अकेले नहीं जा सकते हैं, आपको किसी का सहारा लेना पड़ेगा, आपको पहले से प्लानिंग करनी पड़ेगी, तब आप उस पर्वत पर जा सकते हैं। दोस्तों, मूसा परमेश्वर का चुना हुआ व्यक्ति था और मूसा परमेश्वर से मिलने के लिए उस पर्वत पर गया। उसने उन टेढ़े मेढ़े रास्तों को सीधा किया और परमेश्वर के करीब जाने के लिए उसने पूरा पूरा समर्पण और पूरी ताकत अपनी झोंक दी, ताकि वो उस पिता को, उस पिता के साथ रह सके, उस पिता के साथ उसकी उपस्थिति को महसूस कर सके। क्योंकि जैसे ही मूसा पहुंचा, छह दिन तक वो बादल पर्वत पर छाया रहा। वो एकांत की प्रार्थना, वो शांत की प्रार्थना। Bible कहती है मत्ती छह और छह में कहा गया है कि तुम अपने भीतरी कक्ष में जाओ और एकांत में परमेश्वर से प्रार्थना करो। दोस्तों, वो एकांत, संसार से दूर, संसार से अलग, संसार हमारे बीच में ना रहे, संसार हमारे अंदर ना रहे और हम परमेश्वर के करीब पहुंचे। मूसा प्रभु के करीब पहुंचा। दोस्तों, परमेश्वर ने हमें अपने पास बुलाया है, लेकिन हमें उन टेढ़े मेढ़े रास्तों को सीधा करते हुए उस परमेश्वर तक पहुंचना है और उसकी उपस्थिति को महसूस करना है। जब हम अपने टेढ़े मेढ़े रास्तों को सीधा करेंगे, जब हम इस अपना पैर एक संसार से निकालकर पूरी तरीके से परमेश्वर के पर्वत पर रखेंगे, पर्वत पर रखेंगे, जब हम अपने पैरों को, कदमों को उस चट्टान पर रखेंगे जो स्थिर है, तो हम पूरी तरीके से परमेश्वर की उपस्थिति को महसूस कर सकेंगे। दोस्तों, मूसा ने वैसा ही किया। वो छह दिन तक बादल की उपस्थिति में रहा, परमेश्वर की उपस्थिति में रहा। हालेलुया।
परमेश्वर उसे बना रहा था। परमेश्वर मूसा के द्वारा इतिहास बनाना चाहता था। इसलिए मूसा की उपस्थिति, मूसा को परमेश्वर अपनी उपस्थिति में रखे हुए था, तैयार कर रहा था। और मूसा चालीस दिन चालीस रात बिना कुछ खाए पिए परमेश्वर के साथ रहा, क्योंकि परमेश्वर की उपस्थिति में ही सामर्थ्य है, परमेश्वर की उपस्थिति में ही सुख है, शक्ति है। जो हमारा निर्बल शरीर है वो परमेश्वर की उपस्थिति में बल पाता है। इसलिए दोस्तों, हम भी उसी तरीके से अपने जीवन में कोई भी रास्ता जो हमारे जीवन में रुकावट पैदा करता है परमेश्वर तक पहुंचने के लिए, उन सारे रास्तों को हमें सीधा करना है और पूरी तरीके से मन से उस रास्ते को, उस चोटी को देखते हुए, उस मंजिल को देखते हुए, यस, उस बिंदु को देखते हुए जहां मेरा पिता है, जहां मेरा प्रभु है, मुझे बाट जोहते हुए परमेश्वर के करीब जाना है और वहां रहना है, वहां रहना है, उसकी आवाज़ सुननी है, उसकी आवाज़ सुननी है, उसकी योजनाओं का पता लगाना है। हालेलुया। इसलिए पौलुस हमें प्रार्थना करता है कि मैं तुम्हारे लिए प्रार्थना करता हूं कि तुम्हारे मन की आंखों को परमेश्वर ज्योतिर्मय कर दे ताकि तुम उसकी बुलाहट की आशा को जान सको। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तेरा आशीष, तेरे वचन जो शक्ति देते हैं, जो हमें रास्ता बताते हैं, जो हमें तेरा भेद खोलते हैं, वो रहस्य को खोलते हैं जो तेरे वचनों में है, जो तेरा ज्ञान है, जो तेरा भय है, वो हम में डालते हैं। इसलिए परमेश्वर धन्यवाद, इसलिए पिता धन्यवाद, तूने हमने, तूने हमें अपने इकलौते पुत्र से मिलवाया और इकलौते पुत्र की आत्मा को तूने हमारे अंदर उड़ेला है ताकि हम तेरी उपस्थिति का सुख भोग सकें। आइए सुबह हम धन्यवाद की प्रार्थना करते हैं। हम कहते हैं कि हमें उसने क्या-क्या दिया है। हम मानते हैं कि परमेश्वर ने हमें अद्भुत आशीषें दी हैं, अद्भुत सामर्थ्य है। पिता धन्यवाद, जैसे तूने मूसा को वो उत्साह दिया था, वो संयम दिया था, वो धीरज दिया था, वैसा ही धीरज, वैसा ही उत्साह, वैसा ही संयम, वैसी ही सहनशीलता, वैसी ही विश्वस्तता, वैसा ही परमेश्वर बीज, वो फल हमारे अंदर बने, हमारे अंदर बने रहे। ऐसी तेरी कृपा हमेशा मुझ पर और सुनने वालों पर बनी रहे। यीशु मसीह के पवित्र सामर्थ्य नाम से मांगते हैं। मैं।